RCB के स्पिनरों ने पहली पारी में ही WPL की ट्रॉफी अपनी झोली में डाला। RCB की गेंदबाजों ने अरुण जेटली स्टेडियम में आप डीसी के बल्लेबाजों को धूल चटाया। तो गुरु, अगर हम इस मुकाबले यानी कि पहली पारी का विश्लेषण करें तो कुछ इस प्रकार रहा। सात ओवर एक गेंदों तक दिल्ली कैपिटल्स के बल्लेबाजों का दबदबा देखने को मिला। फिर सात ओवर एक गेंद से लेकर सात ओवर चार गेंदों तक Sophie Molineux ने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, सत्ता बदल दी, हालात बदल दिया और RCB का राज ला दिया। Sophie Molineux का वो आठवां ओवर भैया पूरी तरीके से गेम चेंज कर गया। अगर हम बात करें सात दशमलव एक गेंद पर RCB के स्कोर की तो वो चौसठ रन था। सात ओवर चार गेंदों पे वो स्कोर चौसठ पे तीन और उसमें दिग्गज दिग्गज खिलाड़ी गए। पहले गई भैया शफाली वर्मा, फिर रोड्रिक्स, फिर एलिस कैप्सी। मतलब जो मिडिल ऑर्डर जिनके ऊपर टिका हुआ था, जो मिडिल ऑर्डर अभी तक दिल्ली के लिए परफॉर्म करता हुआ आया था, उनको एक ओवर में समाप्त करना, इतनी मजबूत स्थिति में दिल्ली कैपिटल्स थी कि आसानी से लग रहा था कि 160 नहीं तो 170। शेफाली वर्मा आप देख सकते हैं चौवालीस रन मात्र 27 गेंदों पे, उनका बखूबी सप्ताह उनका बखूबी साथ दे रही थी मेग लैनिंग जो 23 गेंदों पर 23 रन थी, लेकिन उसके बाद कोई भी एक बल्लेबाज जिम्मेदारी नहीं ले पाया। मरजाना कैप से काफी उम्मीदें थी लेकिन उन्होंने भी अपना विकेट फेंका। सिर्फ Sophie Molineux नहीं बल्कि Shreyanka Patil ने भी अपना हुनर, अपनी काबिलियत दिखाई और उन्होंने जब ये पारी समाप्त हो गई तो एक बयान भी दिया कि अगर थोड़ा सा भी टर्न पिच पे रहता है तो मैं बिष्ट बन जाती हूं। आज वो दिखाया कि उनके अंदर कला है, उनके अंदर काबिलियत है, जज्बा है। उससे भी बड़ी बात, उससे भी प्रशंसनीय बात गुरु कप्तान मंधाना की जितनी तारीफ कर लें, प्रोएक्टिव कैप्टेंसी आज उन्होंने दिखाई और लगा कि पिछले संस्करण के मुकाबले इस संस्करण में मंधाना ने काफी कुछ सीखा है बतौर कप्तान, अपने खिलाड़ियों को जाना है, समझा है, परखा है, उनके स्ट्रेंथ को बूझा है, उसके बाद उनका प्रयोग किया। यह सबसे बड़ी बात, सबसे अच्छी बात मंधाना की कप्तानी का इस संस्करण में लगा, जिसका नतीजा आप देख रहे हैं कि RCB काफी मजबूत स्थिति में आ गया है। दिल्ली कैपिटल्स चौसठ पे एक थी, वहां से अगर किसी के कप्तान के कप्तानी में गुरु टीम वापसी करती है, अपने आप में काबिल <coughs> तारीफ है। 18.3 ओवर में पूरी की पूरी दिल्ली टीम ऑल आउट, लगभग अब RCB के झोली में आ चुका है। हालांकि फाइनल मुकाबला है, कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि आपको पता है कि लो स्कोरिंग टोटल हमेशा दिलचस्प होते हैं। अभी RCB पिछला मुकाबला लो स्कोरिंग टोटल ही जीत कर आया है, लेकिन अगर हम RCB की बल्लेबाजी की बात करें तो यह मुकाबला अब एलिस पेरी के रीच में आ गया। वो इतना तो इंश्योर करके जाएंगी कि यहां पर RCB ये चेज डाउन कर जाए टोटल, क्योंकि भैया ट्रॉफी की बात है, कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहेंगे, ना मंधाना लेंगी ना भैया पेरी लेंगी ना डिवाइन लेंगी, संयम भरी पारी आएगी सबके बल्ले से। उससे भी अच्छी बात की आज बल्लेबाजी बढ़ा रखी है मेघना के रूप में, तो अच्छा खासा डेप्थ है, बहुत ज्यादा हिकअप्स नहीं होना चाहिए, लेकिन फाइनल मुकाबला है, इंतजार करना चाहिए हमें फाइनल रिजल्ट का, क्योंकि भैया नेवर से डाई एटीट्यूड जो होता है cricket फील्ड पर वो मदद करता है। मेग लैनिंग भी अच्छी कप्तान है, नेवर नेवर से डाई एटीट्यूड के साथ उतरेंगी, देखना दिलचस्प रहेगा परिणाम, लेकिन दिल जीता है। एक नजर अगर हम स्कोर कार्ड पर डाल लें, RCB के भैया गेंदबाजी पर डालना पड़ेगा। मोलिन्यू ने चार ओवर में बीस पे तीन, Shreyanka Patil ने तीन ओवर तीन गेंदों पे बारह पे चार, Asha Sobhana ने दो विकेट। वहीं अगर हम बल्लेबाजी की बात करें, दो ही लोग का स्कोर बताने लायक है, लैनिंग ने तेईस, सफाली वर्मा ने चौवालीस। तो ये पूरा सूरत हाल था पहली पारी का। मिलते हैं आपसे मुकाबले के बाद, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।